प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जो रिलेटेड है qualitative and quantitative data से। यानी अगर हम एक सर्वे में जो क्वेश्चन है वो इस टाइप का रखें जो कि जिसकी स्टेटमेंट यूं हो कि your friend's favourite holiday destination, तो जो हम डाटा कलेक्ट करेंगे वो क्या qualitative होगा या quantitative होगा, अब हम इस बात को समझते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो बात हो रही है वो डेस्टिनेशन की है, और फिर जो कि आपके दोस्त की जो भी फेवरेट डेस्टिनेशन होगी, जगह हो, प्लेस होगी जहाँ वो अपनी छुट्टी गुजारना चाहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वांटिटी है या कोई नंबर की शक्ल में हमें पास डाटा नहीं आएगा, बल्कि जो क्वालिटी की बेस पर डाटा आएगा कि कौन सी जगह को ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, ठीक है। तो ये एक qualitative data की जो है वो टाइप है, ठीक है। इस तरह से अगर डाटा सिलेक्ट होता है, कलेक्ट होता है हमारे पास। इसके बाद जो है नेक्स्ट अगर हम वेट को रखते हैं एक हेडिंग के तौर पर और इससे रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट करते हैं, तो वेट जो है हमारे पास चूँकि हर पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ठीक है। और वेट अगर हम अपने ही वेट के हवाले से बात करें तो उसमें जो एक चेंज आती है वो कंटिन्यूसली आती है। मतलब अगर हम केजीज में और उसको ग्राम्स में देखें तो वो थाउजेंड पार्ट ऑफ मतलब केजी है, और इससे भी और स्मॉलर भी पार्ट हो सकते हैं। यानी यहाँ पर ये एक कंटिन्यूस वेरिएबल की एक टाइप है जो कि नंबर्स में यानी फिगर्स में हमें हासिल होता है। तो हम कहेंगे कि ये कंटिन्यूस वेरिएबल जो होगा कंटिन्यूस डाटा है, और इसको हम Quantitative Data की एक टाइप कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Quantitative Data. इसी तरीके से इसे नेक्स्ट जो हमारे पास लिखी हुई information, petals on a flower. अब अगर एक फूल और उसके ऊपर जो पत्तियां हैं, फूल की पत्तियां, अगर उनको हम देखें, उनको गिने, ठीक है। अब हर डिफरेंट जो फ्लावर उसकी तादाद उसके पेटल्स की डिफरेंट है, लेकिन काउंट किए जा सकते हैं, ठीक है। हम इसे कहेंगे कि ये क्या है, ये डिस्क्रीट वेरिएबल है, ठीक है। और ये भी Quantitative Data की एक टाइप है, यानी इसमें भी हमें जो न्यूमेरिकल फिगर्स हासिल होंगी वो क्वांटिटीज को रिप्रेजेंट करेगी, इसलिए हम इसे कहेंगे Quantitative Data है, ठीक है जी। इसे नेक्स्ट देख लेते हैं हम। इसमें यह है कि the most common given names in your town, यानी जो कि आम पर्सन्स को उनकी ख़ास वजह से, ख़ास किसी खासियत की वजह से उन्हें जो नाम दिए जाते हैं, ठीक है। अगर उसको आप एक हेडिंग के तौर पर रखें और उससे एक डाटा कलेक्ट करें नेम्स का, तो वो बेसिकली उनकी क्वालिटी की वजह से है, ठीक है। वो कोई न्यूमेरिकल फिगर नहीं आएंगे, वो नाम है, क्वालिटीज़ हैं, तो इसलिए हम कहेंगे कि ये Qualitative Data की एक टाइप है, ठीक है जी। इससे नेक्स्ट अगर हम देखें कस्टमर्स इन अ शॉप या स्टूडेंट्स इन अ क्लास, एक ही बात है, जैसे कि काउंट काउंट किए जा सकते हैं, डिस्क्रीट वेरिएबल हैं, अलग अलग हैं। एक स्टूडेंट की प्रेजेंट से एक काउंट हो जाता है, दो होंगे दो काउंट होंगे, इस तरीके से हम कहेंगे कि ये एक डिस्क्रीट जो है वो डाटा है, यानी Quantitative Data की एक टाइप है। Quantitative, मैं अब शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ इसे Quantitative. इसी तरीके से इससे नेक्स्ट जो है हाइट। अब हाइट भी जो है वो अगर आप देखें तो एक बच्चे की हाइट को अगर देखा जाए उसकी जवानी तक, तो वो उसमें एक जो चेंज आ रही है कंटिन्यूसली, वो हाइट को अटेन कर रहा होता है, ठीक है, वक्त के साथ साथ, और एक ख़ास हाइट तक वो अपनी जो उसकी हाइट है मेच्योरिटी पे वो अटेन कर लेता है। तो ये भी कंटिन्यूस हमारे पास डाटा जो कि हम फिगर्स में, नंबर्स में लेते हैं, ठीक है, इसलिए हम कहेंगे कि ये भी हमारे पास Quantitative जो है डाटा की एक टाइप है। इससे नेक्स्ट अगर हम देखें तो how people describe the smell of a new perfume. अब ये क्वालिटी होती है, यानी कि हर बंदा परफ्यूम की जो स्मेल है उसको सही तरह डिस्क्राइब नहीं कर सकता, ठीक है, तो उसके हिसाब से जिस तरह से हमारे पास डाटा कलेक्ट होता जाएगा हम उसको लिखते जाएंगे, और ये डाटा जो होगा वो qualitative, qualitative data होगा जो के नंबर्स में नहीं आएगा।